नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel में। एंड गाइस, जैसा कि आपको पता है कि हमारा कोर्स जो है ख़त्म हो चुका है, अब हम शुरू करने जा रहे हैं HP TET non medical की टेस्ट सीरीज़। ओके, तो काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस अब डेली डिस्कस करेंगे, मिक्स क्वेश्चन लेके आएंगे, ऐसा नहीं है कोई एक पर्टिकुलर टॉपिक से क्वेश्चन लाएंगे, मिक्स क्वेश्चन हम आपके लिए लाएंगे। और ये क्वेश्चन काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाले हैं क्योंकि इसी टाइप में अगर आप देखोगे तो प्रीवियस ईयर एग्जाम्स में आपके पास क्वेश्चंस आ चुके हैं। सो इस वीडियो को अंडर एस्टिमेट मत कीजिएगा। और ये एज ए इनकी पीडीएफ भी आपको मिल जाएगी, डिस्क्रिप्शन में हमने लिंक दिया हुआ है, आप डायरेक्टली उस लिंक के ऊपर जाइए एंड वहाँ पे आपको ये पीडीएफ मिल जाएगी अगर आप बाद में पढ़ना चाहते हैं, या आपको ऑफिशियल वेबसाइट के ऊपर भी ये पीडीएफ मिल जाएगी। यहाँ पे हम डिटेल में इन क्वेश्चंस को सॉल्व करेंगे एंड कंप्लीट सॉल्यूशन आपको बताएंगे एंड आपको ये भी बताएंगे कि ये क्वेश्चन जो है आपके पास प्रीवियस ईयर एग्जाम्स में आ चुके हैं। ओके, तो एक बार कंफर्म कर लेते हैं। ओके, पूरी स्ट्रीम सही से चल रही है, सही से वीडियो रिकॉर्ड हो रही है। आगे से हम आपके लिए रिकॉर्डेड एंड लाइव स्ट्रीम भी शुरू करेंगे। ओके, तो आज मैथ्स की टेस्ट सीरीज लेके आया हूँ मैं, या प्रैक्टिस सेट आप कह सकते हैं। तो काफ़ी इंपॉर्टेंट वीडियो है, काफ़ी इंपॉर्टेंट टेन क्वेश्चन है आज, और टेन क्वेश्चन वो हैं जो कि हर टाइम एग्जाम में आ चुके हैं। तो इस वीडियो के ऊपर टारगेट लगते हैं लाइक्स का। ओके, तकरीबन 50 लाइक्स का मैं टारगेट रखता हूं। अगर 50 से ऊपर लाइक्स चले जाते हैं तो डायरेक्टली आपके लिए एक और वीडियो आएगी, नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा pdf फाइल्स का। तो अगर हम आपके लिए इतनी मेहनत कर रहे हैं तो आप एक लाइक तो कर सकते हैं। ओके, तो आपको केवल लाइक बटन दबाना है एंड आपको नेक्स्ट वीडियो भी मिल जाएगी। तो चलिए इसके ऊपर टारगेट रखते हैं 50 लाइक्स का। एंड अगर इसके ऊपर 50 लाइक्स हो गए तो कल से आपको regular psychology, physics, chemistry, mathematics and GK की तो चलिए डेली लगती है, तो हर एक की टेस्ट सीरीज मिलेगी इसी पैटर्न में विद पीडीएफ। ओके, तो चलिए फर्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास the LCM of two number. आपके पास कोई दो नंबर है जिनका एलसीएम कितना है 2079 and their HCF is 27। If one of the number is 189 find other. आपके पास टू नंबर्स हैं, कोई भी नंबर मान लीजिए x मान लीजिए, दूसरे को y मान लीजिए। अब उनका जो एलसीएम है आपके पास वो कितना है, तो इनका जो एलसीएम है आपके पास वो है आपके पास 2079 एंड then उनका जो एचसीएफ है आपके पास वो है आपके पास 27। Okay, lowest common multiple. Okay, या एलसीएम आप कह सकते हैं, एचसीएफ हो गया आपके पास highest common factor. Okay, so lowest common and highest common, तो कितना है आपके पास 2079 एंड 27। Then आपके पास किसी एक की वैल्यू दी गई है 189, किसी की भी मान लीजिए x की वैल्यू में 189 आपके पास मान लेता हूँ, तो आपको अब फाइंड करना है y। तो इसके लिए हमारे पास एक फार्मूला होता है, कौन सा फार्मूला ऑलरेडी हम कर चुके हैं, जल्दी से कमेंट सेक्शन में वीडियो को रोक के इसका आंसर हमें बताइए। ओके, तब तक मैं इसको सॉल्व करता हूँ। तो इसका क्या आंसर हमारे पास आएगा, हमारे पास एक फार्मूला होता है, क्या फार्मूला हमारे पास होता है वो, first number into second number is equal to LCM into HCF. Okay, ये फार्मूला होता है। तो बस first number second number given है, y is equal to क्या जाएगा आपके पास, LCM HCF upon x। तो वैल्यूज गिवन है हमारे पास, वैल्यूज को डाल दीजिए, हमारे पास बनेगा 2079 into twenty seven upon one eighty nine and this will be equal to कितना हो जाएगा हमारे पास है 297। तो which option is the right, option number A जो है हमारे पास यहाँ पे इसका राइट आंसर है। ओके, नेक्स्ट हमारे पास find the least number when divided by 18, 24, 30 and 42 will leave in each case the same remainder is, और हर एक केस में आपके पास जो रिमाइंडर है वो कितना बचता है 1, और वो सेम है आपके पास हर एक कंडीशन में। ओके, चलिए इसको थोड़ा सा बड़ा कर देता हूँ मैं ताकि आपको एकदम क्लियर दिखे। Okay okay, find the least number which when divided by 18, 24, 42 will leave in remainder case. तो आपके पास रिमाइंडर कितना बचता है ईच केस में, फर्स्ट। तो आपको क्या पूछा गया यहाँ पे, least number. Least number represent करता है एलसीएम को। पास किस तरह से इसको करेंगे हम, इजी क्वेश्चन है, केवल आपको एलसीएम निकालना है। और इसका एलसीएम कैसे आपके पास आएगा, नॉर्मल सा है, एटीन का एलसीएम निकाल लीजिए, 18 का एलसीएम निकालेंगे तो 18 का क्या वैल्यूज आएगी हमारे पास, 18 की आएगी टू इंटू थ्री का स्क्वायर। अगर नेक्स्ट की निकालेंगे तो हमारे पास 24 का जो हमारे पास टर्म बनेगी वो हमारे पास बनेगी two raise to power three into three and thirty को अगर करेंगे तो two into three into five. Okay, मैं जल्दी इसीलिए कर रहा हूँ क्योंकि ये तो एकदम इजी क्वेश्चन है, आगे वाले क्वेश्चन है करने वाले। ओके, तो ये हमारे पास बन गया। हाईएस्ट वैल्यू कौन सी है यहाँ पे, अगर आप देखोगे तो 5 की पावर भी वन है, 7 की पावर भी वन है, तो एलसीएम हमारे पास यहाँ पे बनेगा इसका three raise to power two into two raise to power three into five into seven. तो this will be equal to two five two zero. और हमने क्या नोट किया था कि हर बार जो रिमाइंडर है वो 1 भी आपके पास बच रहा है, यानी प्लस वन। तो right answer is two five two one. Okay, two five two one is the right answer, यानी ऑप्शन नंबर बी जो है आपके पास यहाँ पे इसका राइट आंसर है।
नेक्स्ट, इस तरह के क्वेश्चन भी आपने बहुत टाइम एग्जाम में देखने को मिले हैं आपको, तो इनको कैसे करेंगे हम? ओके, वही क्वेश्चन मैं करवाऊंगा जो टफ होते हैं। तो इनको करने के लिए आपको इनको ब्रेक करना पड़ेगा। फर्स्टली आप नीचे वाले को सॉल्व कीजिए। ओके, जब आप नीचे वाले को सॉल्व करेंगे तो हमारे पास क्या बन जाएगा, one upon two plus one upon one three plus, और जब इस नीचे वाले को मैंने सॉल्व किया तो हमारे पास क्या आ गया, ये हमारे पास आ गया फोर अपॉन फाइव। ओके, ये वैल्यू हमारे पास बन गई। अब हमें क्या करना है, ये आपके पास ऊपर चला जाएगा यहाँ पे क्योंकि सॉल्व हो जाएगा, और यहाँ पे फाइव अपॉन फोर आएगा। ओके, फाइव अपॉन फोर ये ऊपर चला जाएगी इसकी वैल्यू, क्योंकि four into okay five upon four, यानी जो फोर है वो ऊपर चला गया, यानी फोर यहाँ पे आपके पास फाइव बन गया, यानी थ्री प्लस फोर फाइव। अब इसको अगेन सॉल्व करेंगे तो ये यहाँ पे, ये आपके पास यहाँ पे, ये हमारे पास क्या बन जाएगा यहाँ पे fifteen and nineteen upon five आपके पास बन गया। ओके, यानी नाइनटीन अपॉन फाइव, तो इसको किस तरह लिख सकते हैं, one upon two plus one upon nineteen upon five, ये फाइव यहाँ पे आपके पास चला जाएगा, यानी one upon two plus five upon nineteen, ये वैल्यू हमारे पास यहाँ पे बन गई। अगेन इसको सॉल्व कर दीजिए, यह यहाँ पे चला जाएगा नाइन यानी eighteen thirty eight and five forty three यानी forty three upon nineteen upon one, ये आपके पास अगेन ऊपर चला जाएगा, यानी nineteen upon three is the right answer. So option number A जो है इसका आपके पास यहाँ पे राइट आंसर है। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखने में इजी लगता है और काफ़ी इजी है, आपको आपको मल्टीप्लाई करना है three into zero point three, okay, जो इसका आंसर आपके पास आएगा। Then आपको उसको मल्टीप्लाई करना है ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो थ्री के साथ, देन उसको मल्टीप्लाई करना है ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो ज़ीरो थ्री के साथ, या तो फिर आप डेसिमल का भी यहाँ पे यूज़ कर सकते हैं। ओके, जैसे three into nine and nine into twenty seven, twenty seven into nine, sorry three आप कर लीजिए, देन आपके पास इसका आंसर बनेगा। ये क्वेश्चन आपके लिए है। ओके, इतनी लंबी कैलकुलेशन मैं यहाँ पे नहीं करवाऊंगा, एकदम इजी क्वेश्चन है। ऑलरेडी इस टाइप के क्वेश्चन पहले कर चुके हैं। ये क्वेश्चन आपके लिए है, कमेंट सेक्शन में आप हमें जरूर बताइएगा कि इसका आंसर क्या आएगा। आंसर मैं बता देता हूँ, सॉल्व आपको करना है। ओके, इसका आंसर जो आपके पास ऑप्शन नंबर ए आया है। Okay, option number A, is that clear? Next की तरफ चलते हैं। Find the remainder when twenty seven x cube, ये जो स्टार लगा है ना, इट मीन ये आपके पास स्क्वायर में है यहाँ पे। ओके, यानी आपके पास क्या क्वेश्चन है यहाँ पे, twenty seven x cube minus nine x square plus three minus eight, इसको डिवाइड कहीं करना है हमें थ्री एक्स प्लस टू के साथ, तो हमें फाइंड करना है रिमाइंडर। एक तो हमारे पास एक ये मेथड है, इसके साथ आप इसको Minus eight whole under the root directly three x plus two करके आप इस तरह से इसको सॉल्व कर सकते हैं। अगर आपको इसका रिमाइंडर ही पता करना है, या आप रिमाइंडर थ्योरम लगा सकते हैं। रिमाइंडर थ्योरम यहाँ से चलती है, ये आपको कहती है x is equal to minus two upon three, कहाँ से निकाला हमने, यहाँ से निकाला। देन ये वैल्यू को यहाँ पे पुट करेंगे तो आपके पास रिमाइंडर आ जाएगा। पुट कीजिए, क्या हो जाएगा आपके पास 27 ब्रैकेट में माइनस टू अपॉन थ्री का whole cube, okay, minus nine minus two upon three का whole square plus three minus eight यानी आपके पास माइनस फाइव। यहाँ पे पहले भी लिख सकते हैं या इसको अभी यहाँ पे रहने देते हैं यहाँ पे, ओके। देन ये आपके पास क्या बन जाएगा यहाँ पे, इसको और ज़्यादा सॉल्व करेंगे हम, तो इसको आप सॉल्व कर लीजिएगा क्योंकि यहाँ पे हम टाइम वेस्ट नहीं करेंगे। तो जब हम इसको पूरे इसको सॉल्व करेंगे तो इसका जो आंसर हमारे पास बनेगा वो बनेगा minus twenty two, okay, minus twenty two जो है यहाँ पे आपके पास इसका आंसर बनेगा। तो यहाँ पे माइनस का साइन नहीं लगा है, ओके, तो ऑप्शन नंबर सी जो है इसका आपके पास यहाँ पे राइट आंसर होगा। यही मेथड है, इसको सॉल्व करके चेक कर लीजिएगा क्या हमने आपको सही बताया है या नहीं। मेथड हमने बता दिया कि आपको किस तरह से इसको सॉल्व करना है, बाकी आपका काम है आगे, ओके। नेक्स्ट है हमारे पास, if A is equal to B is equal to C then find A plus B plus C का whole square upon A square plus B square plus C square. तो ये आपके पास यहाँ पे है, आपके पास दिया गया है जो ए बी सी है वो इक्वल है एंड ये जो हमारे पास ये कुछ इस तरह से आपके पास यहाँ पे, ओके, का whole square upon A square plus B square plus C square. आपको फाइंड करनी है इसकी वैल्यू। तो देखिए ये वैल्यू हमें गिवन है यहाँ पे, तो यहाँ पे भी हम ए लिख सकते हैं, यहाँ पे भी ए लिख सकते हैं, यहाँ पे भी ए लिख सकते हैं, यहाँ पे भी ए लिख सकते हैं। जब हम ऊपर ए लिखेंगे तो क्या होगा हमारे पास, one two three, three times A हो जाएगा, थ्री टाइम्स ए हो गया का होल स्क्वायर अपॉन नीचे क्या है, यहाँ पे ए ए ए लिखेंगे यानी थ्री ए स्क्वायर सभी में कॉमन है थ्री, ओके, तो हमारे पास आ गया थ्री ए स्क्वायर कॉमन आ गया सभी में। अब ये आपके पास बन जाएगा nine A square upon three A square, यहाँ से कैंसिल कर लीजिए and three is the right answer. So option number D जो है आपके पास यहाँ पे इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट है हमारे पास इफ एक्स प्लस वन, यहाँ पे क्या है आपके पास एक्स प्लस वन अपॉन एक्स की वैल्यू है थ्री, देन आपको फाइंड करनी है x square plus one upon x square की क्या वैल्यू आपके पास बनेगी। तो इसको देखिए x है, इसको स्क्वायर में कन्वर्ट करना है। हमें क्या करना है, फर्स्ट स्टेप में स्क्वायर कर देना है बोथ साइड। ओके, यानी x square plus one upon x square, जब हम इसका भी स्क्वायर करेंगे तो क्या बन जाएगा, ए प्लस बी का square plus two A plus B is equal to, ये आपके पास क्या बन गया, यहाँ पे थ्री का स्क्वायर किया तो नाइन हमारे पास आ गया। यहाँ से इसको कैंसिल कर लीजिए, so x square plus one upon x square is equal to nine minus two is equal to seven. Which one is the right answer? Option number E is the right answer. Then question number eight है, सेम इसी तरह से आपके पास, आपके पास क्वेश्चन दिया गया है one x minus one upon x is equal to five. Then आपको फाइंड करना है x square plus one upon x square. Okay, ये वैल्यू आपको फाइंड करनी है, इज इक्वल टू कितनी आएगी। तो अगेन इनका स्क्वायर कर लीजिए फर्स्ट स्टेप में, क्योंकि आपको स्क्वायर चाहिए। तो क्या हो जाएगा, x square plus a square plus b square minus two a b. Okay, ये आपके पास वैल्यू बन जाएगी यहाँ पे। देन ये यहाँ पे कैंसिल हो जाएगा आपके पास, एंड जब ये परली तरफ मूव करेगा तो प्लस का हो जाएगा, यानी ट्वेंटी फाइव है यहाँ पे, प्लस टू और चले गए एंड ट्वेंटी सेवन। तो यहाँ पे राइट आंसर क्या होगा आपके पास, twenty seven is the right answer. Next हमारे पास question number nine, if a plus b plus c is equal to ten and a b plus b c plus a c is equal to thirty one, आपको फाइंड करना है a square plus b square plus c square. अब इस क्वेश्चन को किस तरह से करेंगे, एकदम इजी क्वेश्चन है, कोई टफ नहीं है। ओके, फर्स्टली देखिए ये वैल्यूज गिवन है, ये फार्मूला आपके पास बन रहा है, कौन सा, a square plus b square plus c square plus two a b plus b c plus a c. Okay, इस फार्मूले में हमें इन्हें कन्वर्ट करना है। हमारे पास ये वैल्यू तो गिवन है, तो इसका क्या करेंगे, स्क्वायर कर देंगे। ओके, इसका स्क्वायर कर देंगे दोनों साइड, तो ये हमारे पास क्या बन जाएगा यहाँ पे, ये तो डायरेक्टली हमारे पास इसमें कन्वर्ट हो जाएगा। इसके बाद मैं यहाँ पे लिखता हूँ a square plus b square plus c square is equal to hundred, ये वैल्यू हमारे पास बन जाएगी। और जब इस फार्मूले में मैं इसको अप्लाई करूँगा तो ये तो वैल्यू हमारे पास गिवन है, ये भी वैल्यू हमारे पास गिवन है कि इनकी कितनी कितनी वैल्यू हमारे पास आई है। ओके, ये गिवन नहीं है, इसकी वैल्यू इतनी है। ओके, तो this will be equal to कितना हो जाएगा, this will be equal to one zero zero इसके बराबर है। तो यहाँ पे क्या आएगा, टू थर्टी वन आपके पास यहाँ पे गिवन है, is equal to one zero zero, क्योंकि आपको ये निकालनी है तो इसको एज इट इज़ रहने देंगे। तो आपके पास thirty thirty sixty and two sixty two, and जब पहली साइड जाएगा तो hundred minus sixty two this will be equal to thirty eight जो है आपके पास यहाँ पे इसका राइट आंसर बनेगा। ओके, नेक्स्ट हमारे पास question number ten, find the H C F. देखिए सिंपल क्वेश्चन एग्जाम में आते हैं, इसलिए अभी मैंने केवल सिंपल आए हैं। अभी जैसे जैसे हम आगे बढ़ते चलेंगे तो क्वेश्चंस को आपके लिए और कॉम्प्लिकेटेड करते चलेंगे। ओके, मगर याद रखिएगा 50 लाइक्स का टारगेट पूरा करना है आपको। देन नेक्स्ट हमारे पास आता है 42 एंड 70। जिस तरह एलसीएम निकाला सेम उसी पैटर्न में two into three into seven पहले हम कर चुके हैं। टू थर्टी फाइव इंटू फाइव के साथ करेंगे तो seven into seven. Okay, common terms कौन सी है आपके पास, ये वाली है, तो इन टर्म्स को हम यहाँ से ले लेंगे एंड इनको निगलेक्ट कर देंगे, यानी two into seven is equal to fourteen. Okay, तो इस तरह से हम एच सी एफ निकालते हैं। आपने सोचा होगा कि मैंने बताया ही नहीं कि एच सी एफ है क्या, पहले से सारी चीज़ें कोर्स के अंदर हो चुकी है। अब कोर्स का लास्ट पार्ट चला है हमारे पास टेस्ट सीरीज़। ओके, तो फर्स्ट टेस्ट सीरीज़ मैथ्स की हम लेके आए हैं, देन इसके बाद फिजिक्स एंड केमिस्ट्री की भी हम आपके लिए लेकर आएंगे एंड साइकोलॉजी की भी। ओके, साइकोलॉजी की बेसिकली काफ़ी ज़्यादा क्वेश्चंस करवा दिए हैं, फिर भी हम आपके लिए और ज़्यादा क्वेश्चंस इसमें लेके आएंगे। तो अगर आप चैनल के ऊपर न्यू हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा एंड डिस्क्रिप्शन में हमने pdf file का लिंक दिया हुआ है, डायरेक्टली वहां पे जाके आप उसको डाउनलोड कर सकते हैं। सो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you, have a nice day.